आपको अपना डेट ऑफ बर्थ तो याद ही होगा, है ना? अगर मैं पूछ दूं कि आपका जन्म कौन से दिन हुआ था तो आप बोलोगे मालूम नहीं, है ना? लेकिन आप excel में बस दो सेकेंड में निकाल सकते हैं। ms dhoni का डेट ऑफ बर्थ है 7 जुलाई और 1981। फोर डी टाइप कर देना है ताकि आपका ये डे का है, ये आपका ट्यूसडे पड़ता है। ये जो आपका थर्टी फर्स्ट अगस्त 22 है, ये कौन सा वीक पड़ रहा है, तो चलिए इसे डिटेल में हम समझते हैं। मैं हूं मिलन और computer zee 9 में आपका स्वागत है। जैसा कि अभी आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, अभी हमारे सामने जो कॉलम है date, day, month, year, name of day, name of year और टोटल नंबर ऑफ वीक, ये सारा कैसे निकलेगा? ये सारा निकालने के लिए आपको सबसे पहले किसी एक डेट को लेना होगा, ठीक है। 31 अगस्त 2022, तो अभी आपके सामने ये डेट आ चुका है। इस तरीके से डेट को ड्रैग कर लेते हैं तो आपके सामने यहाँ से डेट आ चुका है। ये थर्टी फर्स्ट अगस्त से लेके टेंथ सितंबर तक आपका डेट आ चुका है। इसमें से अगर सिर्फ हमको डे को निकालना हो तो कैसे करेंगे? इसके लिए बहुत ही सिंपल Formula होता है। आपको सिंपली इक्वल टू प्रेस करना है। इक्वल टू प्रेस करने के बाद आपको यहाँ से डे टाइप करना है, ठीक है, और यहाँ से टैब दबाना है और यहाँ से सिंपली जो है आपको यहाँ पे सीरियल नंबर को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से सीरियल नंबर को सिलेक्ट कर लेते हैं जो भी हमारा डेट है, और यहाँ से ब्रैकेट को बंद करते हैं और एंटर करते हैं। तो आपको यहाँ से सिंपली पता है कि डे जो है आपका कौन सा है, थर्टी फर्स्ट। इसको इस तरीके से सिलेक्ट करके ड्रैग कर लेते हैं तो ये आपका सारा डेट का डे निकल चुका है। अब इसी में अगर मंथ निकालना हो, जैसे अभी आप यहाँ देख पा रहे हो अगस्त, उसके बाद सितंबर, ये आपका जो अगस्त कौन सा मंथ है और सितंबर कौन सा मंथ है, ये निकालने के लिए आपको सिंपली जो है यहाँ से इक्वल टू करना है और टाइप कर लेना है मंथ, और यहाँ से टैब दबाते हैं और इसको भी इसी तरीके से आप अपना डेट को सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट को बंद कर लें और यहाँ से एंटर करें तो आपको यहाँ पे दिखाएगा कि अगस्त ये जो है आपका आठवां महीना है। इसी को यहाँ से ड्रैग कर लेते हैं तो आपको यहाँ से पता चल जाएगा कि ये आपका कौन सा महीना आठवां है और सितंबर आपका नौवां महीना होता है। नेक्स्ट जो है सर ईयर निकालना। ईयर ऐसे आपको देखने से पता चल रहा है कि ये आपको 22 होने वाला है, लेकिन फिर भी हमें यहाँ पे Formula को यूज़ करके करना है। ऐसा सर इसलिए करना है क्योंकि अभी तो आपके सामने ये 10-12 का डाटा है, लेकिन सर जब भी आपके सामने थाउजेंड टेन थाउजेंड डाटा रहेगा तो उसमें आप बस सिंपली Formula लगा के निकाल सकते हो एक क्लिक करके। ईयर निकालते हैं, इक्वल टू करते हैं यहाँ और यहाँ से टाइप कर लेते हैं ईयर, वाई ई ए आर, और यहाँ से टैब दबाते हैं और ईयर में भी सेम सीरियल नंबर अब यानी आपको डेट को सिलेक्ट करके ब्रैकेट बंद करके एंटर कर लेना है। 2022 आ चुका है। इस तरीके से निकालने के बाद आप नेक्स्ट जो है आपका नेम ऑफ डे, ये आपका जो है थर्टी फर्स्ट जो है इस दिन आपका कौन सा डे है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। यहाँ से इक्वल टू करते हैं, यहाँ पे जो है आपको Formula यूज़ करना होगा टेक्स्ट का, टी ई एक्स टी, और यहाँ से आपको टैब दबाना है। टैब दबाने के बाद आपको वैल्यू लेना है, यानी कि आपको डेट लेना है। डेट को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ से कोमा लेना है। कोमा लेने के बाद आपको यहाँ से डबल इन्वर्टेड कोमा के अंदर टाइप करना है, फोर डी टाइप कर देना है ताकि आपका जो है डे का फुल फॉर्म आए, और यहाँ से ब्रैकेट को लगा देना है और एंटर करना है। थर्टी फर्स्ट अगस्त को डे जो है वो वेडनेसडे है। इसी तरीके से ड्रैग करके आप सारा डे को देख सकते हो।
नेक्स्ट जो है नंबर ऑफ वीक को निकालने के लिए सिंपल आपको इक्वल टू करना है और यहाँ से वीक डे टाइप कर लेना है। ये आपके सामने वीक डे आ चुका है और यहाँ से आपको सिंपली सीरियल नंबर को सिलेक्ट करना है, यानी कि आपका डेट को सिलेक्ट करना है, कोमा लेना है और यहाँ पे सर आपको बहुत ही ध्यान से सेलेक्ट करना है, ठीक है। नंबर वन अगर आप टाइप करोगे तो आपको ये संडे से लेके सैटरडे तक जाएगा, ठीक है। ये आपका डे जो है संडे को वन मानेगा और सैटरडे को सेवन मानेगा। वहीं सर अगर आप यहाँ पे टू को सिलेक्ट करते हो तो यहाँ पे मंडे को वन मानेगा और संडे को सेवन मानेगा। इसमें से आप जो भी फॉर्मेट को सिलेक्ट करना चाहोगे वो कर सकते हो। फिलहाल मैं ये संडे को डे वन मान करके कर रहा हूँ, यानी इसे सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे वन आ चुका है और यहाँ से ब्रैकेट को बंद करते हैं और एंटर करते हैं। तो आपको यहाँ पे दिख रहा है कि ये जो है आपका नंबर ऑफ वीक कौन सा हो गया, फोर हो गया। इसी तरीके से इसको ड्रैग कर लेते हैं, आपको यहाँ से सारा का पता चल जाएगा। संडे को हमने वन माना था तो वेडनेसडे फोर आएगा, थर्सडे फाइव, फ्राइडे सिक्स और सैटरडे सेवन। उसके बाद फिर से ये मंडे से एक नया स्टार्ट होगा, यानी वन से आएगा, जैसा कि आप अच्छे तरीके से यहाँ पे देख पा रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट जो है टोटल नंबर ऑफ वीक, यानी ये जो आपका थर्टी फर्स्ट अगस्त ट्वेंटी टू है, ये कौन सा वीक पड़ रहा है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि एक साल में टोटल फिफ्टी टू वीक होते हैं, उनमें से थर्टी फर्स्ट अगस्त को ये कौन सा नंबर ऑफ वीक है। तो इक्वल टू करते हैं और यहाँ से निकालते हैं week number और यहाँ से टैब प्रेस करते हैं और इसी तरीके से यहाँ पे डेट को सिलेक्ट करना है, कोमा लेना है। यहाँ पे भी सर आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि आप जो है यहाँ पे संडे को फर्स्ट वीक मान रहे हो या फिर मंडे को। तो यहाँ पे संडे से हम फर्स्ट वीक मान रहे हैं तो सिंपली यहाँ से वन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ब्रैकेट को बंद करके एंटर करेंगे। तो अभी आपको यहाँ पे शो हो रहा है ये अगस्त जो है thirty six number of week है, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ से ड्रैग कर लेंगे तो आपको आगे का भी आंसर मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये आपका जो है यहाँ से यानी फिफ्थ सितंबर से जो स्टार्ट हो रहा है ये आपका week number थर्टी सेवन हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से इस डाटा को थोड़ा अच्छा डेकोरेटिव बनाने के लिए सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद इसे थोड़ा बोल्ड कर लेना है, ठीक है, और इसे यहाँ से सेंटर पे कर लेते हैं, ठीक है। और भी आप इसमें बहुत सारा यहाँ से फॉर्मेट लगा सकते हो। आई होप कि दोस्तों आप जो है किसी भी डेट का day, month, year, name of day, number of week और टोटल नंबर ऑफ वीक ये सब निकाल सकते हो। अगर ये निकाल सकते हो तो आपके लिए एक छोटा सा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। आपको अपना डेट ऑफ बर्थ तो याद ही होगा, है ना। अगर मैं पूछ दूं कि आपका जन्म कौन से दिन हुआ था तो आप बोलोगे मालूम नहीं, है ना। लेकिन आप excel में बस दो सेकेंड में निकाल सकते हो। अगर आप एक क्रिकेट लवर हो तो आपको ms dhoni के बारे में अच्छे से पता ही होगा। ms dhoni का डेट ऑफ बर्थ है 7 जुलाई और 1981। अगर मैं आपको बोलूं कि आपको 7 जुलाई को कौन सा दिन है वो निकालना है तो आप काफ़ी ईजिली निकाल लोगे। आपको सिंपली यहाँ से इक्वल टू करना है इक्वल टू करने के बाद आपको यहाँ से टाइप करना है टेक्स्ट और यहाँ से आपको टैब दबा देना है और यहाँ से वैल्यू, आपका वैल्यू ये डेट है, डेट को सिलेक्ट करना है, कोमा लेना है और यहाँ से आपको डबल इन्वर्टेड कोमा लेना है। डबल इन्वर्टेड कोमा लेने के बाद आपको यहाँ से फोर डी टाइप कर देना है ताकि आपका ये डे को अच्छे तरीके से बताए और यहाँ से ब्रैकेट को बंद करना है और एंटर करना है। जैसा कि अभी आप देख रहे हो date of birth 7 july 1981, ये आपका ट्यूसडे पड़ता है। हालांकि सर सबको अपना डेट ऑफ बर्थ पता होता है, लेकिन डे डेट ऑफ बर्थ नहीं पता होता है। आप जो है बस excel में दो सेकेंड में किसी भी डेट का आप day, week, number of week या फिर टोटल नंबर ऑफ वीक आसानी से निकाल सकते हो। आई होप कि दोस्तों आपको यहाँ तक का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अगर सर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।